Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 28 नवंबर 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा first article Central Depositories Service India Limited के बारे में है। Central Depositories Services India Limited, जिसे आप शॉर्ट में सीडीएसएल भी कह सकते हैं, अभी हाल ही में इसके कुछ इंटरनल मशीन्स में साइबर अटैक डिटेक्ट किया गया। इसी रेफरेंस में सीडीएसएल न्यूज में आया। सीडीएसएल क्या है? देखिए, पहले क्या होता था, जब बैंकिंग सिस्टम या तो बहुत स्ट्रांग नहीं था या लोगों के पास बैंकिंग सिस्टम की बहुत एक्सेस नहीं होती थी, तब लोग कैश लेकर चला करते थे। कैश लेकर चलने में कई तरीके की असुविधा भी कई बार होती थी, जैसे कि आप बहुत सारा कैश लेके कहीं नहीं जा सकते। आपने अक्सर ये परेशानी फेस की होगी। जैसे अभी तो देखिए ऑनलाइन पेमेंट बहुत ज़्यादा होने लगा है, लेकिन आप 2016 के पहले जाओ, 2015 के पहले जाओ, तो ऑनलाइन पेमेंट लोग इतना फ्रिक्वेंटली नहीं करते थे कि जहाँ दिल आया वहीं जाके स्कैन कर लिया। ना तो स्कैन, स्कैन करने की ऐसी सुविधा उपलब्ध होती थी और ना ही आप इतने आदती थे इसके। तो सभी लोग कैश लेकर चलते थे। तो कैश की अपनी समस्याएं थी, मतलब कैश अगर बारिश हो जाए तो भीगने लग जाता था, कई बार कैश गिर जाता था, खो जाता था, आप कहीं रखकर भूल जाते थे। ऐसी कई सारी प्रॉब्लम्स कैश के साथ होती थी। आप बहुत सारा कैश कैरी नहीं कर सकते थे। जब आपने अपनी पैसे को जमा कर दिया एक अकाउंट में और आप ऑनलाइन पेमेंट करने लग गए, तो आपके लिए बहुत सारी चीज़ें आसान हो गई। ये तो मामला कैश का हुआ, जहां पे आप अपना बैंक में अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को जब दिल चाहे दे सकते हैं अपने इंस्ट्रक्शंस के बेसिस पे। तो बैंकिंग सिस्टम ने कैश के फ्लो को बहुत आसान बना दिया। सिमिलरली पहले क्या होता था, मैं बात कर रहा हूँ 1996 के पहले की। अगर आपने कोई सिक्योरिटी खरीदी हुई है, किसी कंपनी की, कोई बॉन्ड, कोई शेयर खरीदा हुआ है, इस केस में उसको आप ऑनलाइन कहीं स्टोर नहीं कर सकते थे, तो आपको उसके बदले में एक फिजिकल सर्टिफिकेट मिलता था। आपने किसी कंपनी का शेयर लिया हुआ है तो अब फिजिकल सर्टिफिकेट को आपको संभाल के रखना पड़ेगा। किसी भी कारणवश अगर आप अपना फिजिकल सर्टिफिकेट कहीं भूल गए, वो खो गया या फिर किसी भी वजह से ख़राब हो गया, घर में रखने पे तो चूहे भी काट सकते हैं, it's not a big deal, तो फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाती थी। फिर आप जाइए जो ऑफिस है उसके चक्कर मारिए, प्रूव करिए कि हाँ आपने वहाँ पे शेयर्स खरीदे हुए थे, फिर वो आपको कोई डुप्लीकेट सर्टिफिकेट इशू कर दे तो ठीक है, नहीं कर दे तो उसमें भी बवाल है, बड़ा प्रॉब्लम हो जाता था। इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए सेबी ने सोचा कि क्यों ना जैसे लोग अपने पैसे को बैंक में रखते हैं वैसे ही वो अपने शेयर को भी एक ऑनलाइन अकाउंट में रखें, और इसके लिए डीमैट अकाउंट खोले जाने की व्यवस्था की गई। जो डीमैट अकाउंट खोले जा रहे थे, अब ये अकाउंट खोलेगा कौन, और जब आप अपने शेयर्स को कहीं पर जमा करेंगे तो एक्चुअली में वो शेयर्स कौन रखेगा। जैसे बैंक्स में एसबीआई है, पीएनबी है, lot of banks are there जहां पे आप अपना पैसा रख देते हो। तो डीमैट अकाउंट आप कहाँ खुलवाओगे जहां पर आपके शेयर्स रखे जाएंगे। तो डीमैट अकाउंट जहां आप खुलवाओगे और जो आपके शेयर्स को डिपॉजिट करेंगे, उन्हें ही सेंट्रल डिपॉजिटरीज के तौर पर देखा जाने लगा या नेशनल डिपॉजिटरीज के तौर पे। तो इस रेफरेंस में दो डिपॉजिटरीज बनाई गई, एक तो बनी सेंट्रल डिपॉजिटरीज सर्विसेज लिमिटेड और इसी की तर्ज पर एक बनी नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड। तो जो नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड है ये सबसे पहले बनाई गई 1996 में। ये बनी थी एनएसई एक्सचेंज के लिए कि अगर कोई भी व्यक्ति एनएसई में जो भी रजिस्टर्ड कंपनीज हैं उनके शेयर्स खरीद रहा है तो उसके लिए जो वो एक ऑनलाइन अकाउंट खोलेगा, डीमैट अकाउंट खोलेगा, उसे मैनेज किया जाएगा एनएसडीएल के द्वारा और आपके सारे शेयर्स यहाँ पर मैनेज होंगे। लेकिन अगर कोई ऐसी कंपनी के शेयर खरीद रहा है जो बीएसई में रजिस्टर्ड है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में, तो उनके लिए जो अकाउंट्स हैंडल किए जाएंगे डीमैट अकाउंट, वो हैंडल करने का काम सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड द्वारा किया जाएगा। इस तरीके से आप समझ सकते हो कि ये जो डिपॉजिटरीज हैं ये एक बैंक की तरह काम करती हैं, लेकिन आप बैंक में नॉर्मल अकाउंट खोलते हैं, यहाँ पर आप डीमैट अकाउंट खोलते हैं। बैंक में आप अपने पैसे रखते हैं, यहाँ पर आप अपने शेयर्स रखते हैं। इतना ही मतलब हुआ इन डिपॉजिटरीज का। तो ये तो मैंने आपको फंडामेंटल्स बता दिए सेंट्रल डिपॉजिटरीज सर्विसेज लिमिटेड के। जो डिपॉजिटरी होती है ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन होता है जो आपकी सिक्योरिटीज़ को होल्ड करता है, जैसे shares, debentures, bond, government securities, mutual funds या कुछ और। ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में स्टोर किए जाते हैं और जहाँ पर आप पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है, उसके आपके रिक्वेस्ट के बेसिस पे आपके सिक्योरिटीज़ वगैरह को ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है और सिक्योरिटीज़ का ट्रांजेक्शन हो सकता है। आप इसका कंपैरिजन एक बैंक के साथ कर सकते हो। बैंक आपके फंड्स को होल्ड करता है या आपके सिक्योरिटीज़ को होल्ड करते हैं। यहाँ पर आप अपनी इंस्ट्रक्शन पे अपने अमाउंट को, पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हो, यहाँ पर आप सिक्योरिटीज़ को ट्रांसफ़र कर सकते हो डिपॉजिटरीज में। ये आपके फंड्स को ट्रांसफ़र करते हैं बिना फिजिकल मनी को हैंडल किए इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। सिमिलरली यहाँ पर आपकी सिक्योरिटीज़ को बिना फिजिकल सर्टिफिकेट के फॉर्म का इस्तेमाल किए आपकी ओनरशिप को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ये आपकी मनी को सेफ रखते हैं और ये आपकी सिक्योरिटीज़ को सेफ रखते हैं। तो ये तो हो गया बेसिक मतलब। यहाँ पे बीओ अकाउंट होल्डर लिखा गया, बीओ का मतलब होता है बेनिफिशियरी ओनर अकाउंट होल्डर, जिसके पास वो शेयर्स होते हैं। तो ये आपने समझ लिया। तो नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो कुतिया कोंड ट्राइब के बारे में है। देखिए ये जो ट्राइब है ये बहुत स्पेसिफिक है क्योंकि ये मिलेट्स का यानी कि जो मोटा अनाज होता है उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं जब भी इनके कई सारे फेस्टिवल्स होते हैं उनमें। तो ये जो कुटिया कोंड ट्राइब्स हैं ये प्रिमिटिव सेक्शन के ट्राइब्स हैं, कोंड ट्राइब से ही बिलोंग करते हैं जो हिल टॉप्स एंड वैलीज में रहते हैं उड़ीसा में। ये पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स का पार्ट है जो कि कालाहांडी या फिर कांधामल डिस्ट्रिक्ट में आपको मिल जाएंगे। तो जो कुटिया कोंड ट्राइब्स हैं ये बाकी कई सारे ट्राइब्स की तरह ही India में नेचर को वर्शिप करते हैं। एग्रीकल्चर की बात करें तो इनका एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करने का तरीका अभी भी प्रिमिटिव है। ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन पे डिपेंडेंट है या स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर, जहाँ पे जंगलों में आग लगा के साफ कर ली जाती है वहाँ पे एग्रीकल्चर करके वो जगह को शिफ्ट कर देते हैं।
इस प्रकार के एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को ये ट्राइब के लोग डोंगर चास या फिर पोडू चास कहा करते हैं। जो मेजर क्रॉप्स इनकी द्वारा कल्टीवेट की जाती है in the form of shifting cultivation, उनमें कुछ छोटे-छोटे मिलेट्स भी होते हैं जैसे कि रागी, कोसल, कांगू और कुछ अरहर के क्रॉप्स भी उगाए जाते हैं। बारलुंग यात्रा की बात करते हैं जिसके दौरान ये लोग इस प्रकार की मिलेट्स को प्रमोट करते हैं। ये एक ट्रेडिशनल एनुअल फेस्टिवल है खुटियाकोन ट्राइब का, जो कांधमाल डिस्ट्रिक्ट में ऑब्जर्व किया जाता है। इस फेस्टिवल के दौरान जो कम्युनिटीज़ हैं, स्पेसिफिकली वुमेन, वो वर्शिप करते हैं और सीड्स का एक्सचेंज किया जाता है सेलिब्रेटरी मोड में। गाने गाए जाते हैं और डांस भी परफॉर्म किया जाता है विलेज के लेवल पे। अब देखिए ट्राइबल्स से रिलेटेड क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऑफ कोर्स पूछे जाते हैं। 2021 का प्रश्न देखिए, तीन टर्म्स आपके सामने रखे गए थे, हल्बी, हो और कुई। पूछा गया था ये क्या है, तो ये है ट्राइबल लैंग्वेजेस। तो D was the correct answer. तो ट्राइबल से एसोसिएटेड अगर कोई न्यूज़ आ रही है, you must know, questions can be asked. अगला आर्टिकल इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन के बारे में है। अब देखिए इलेक्ट्रोटेक्निकल में दो वर्ड्स हैं, एक तो है इलेक्ट्रिकल और दूसरा है टेक्निकल। इन दोनों को मिलाकर बना है क्या, इलेक्ट्रोटेक्निकल। India ने अभी आईईसी यानी कि इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन की वाइस प्रेसिडेंसी को अटेन कर लिया है और जो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट बोर्ड है उसका चेयर भी India के पास आ गया है 2023 से 25 के लिए। अब भला ये है क्या? ये एक not for profit membership organisation है, बहुत पहले बनाया गया था लंदन में, 1906 से ही ये काम कर रहा है। मतलब इस संस्था को काम करते हुए 100 साल से ज़्यादा का समय हो चुका है। अब ये इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन का काम क्या है? देखिए दुनिया भर में बहुत सारे इलेक्ट्रिकल और टेक्निकल इक्विपमेंट बनाए जाते हैं, लेकिन जो भी ये इक्विपमेंट बनाए जा रहे हैं उनका एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड तो होना चाहिए ना, या उससे रिलेटेड जो भी टेक्नोलॉजी है तो उसके स्टैंडर्ड को प्रिपेयर और पब्लिश करने का काम ये कमीशन करता है कि क्या मिनिमम स्टैंडर्ड है जिसमें इस प्रकार के इक्विपमेंट को डेवलप किया जाए इंटरनेशनल लेवल पे। ये global not for profit membership organisation है जिसमें लगभग 173 देश हिस्सा हैं और 20,000 इसके एक्सपर्ट्स ग्लोबली काम करते हैं। हालांकि इसे बनाया गया था लंदन में, लेकिन ये हेडक्वार्टर्ड है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। स्टैंडर्डाइजेशन मैनेजमेंट बोर्ड इसका एपेक्स गवर्नेंस बॉडी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है टेक्निकल पॉलिसी मैटर्स में। ये तो पूरा मामला आईईसी के बारे में हो गया। हमारा next article committee to review MNREGA act के बारे में है। यूनियन रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री ने भी हाल ही में एक पैनल फॉर्म किया है जिसका काम है कि ये मनरेगा को रिवैम्प करें।
और उसके लिए गाइडलाइंस जारी करें। इसे हेड किया जा रहा है अमरजीत सिन्हा जी के द्वारा, जो कि फॉर्मर रूरल डेवलपमेंट सेक्रेटरी हैं। सिन्हा कमेटी का फंक्शन क्या होगा? फंक्शन ये होगा कि ये देखें कि क्या एक्चुअली में मनरेगा एक पॉवर्टी एलिविएशन टूल के तौर पर अच्छे से काम कर रहा है या नहीं, या ये कितना इफिशियंट है पॉवर्टी को India से एलिमिनेट करने में। कमेटी जो है ये कई सारे फैक्टर्स को संज्ञान में लेगी कि मनरेगा के काम की डिमांड कितनी है, एक्सपेंडिचर का ट्रेंड कैसा है, इंटर स्टेट वेरिएशंस कैसे हैं। कुछ राज्यों में मनरेगा में अच्छा वेज दिया जाता है, अच्छा काम दिया जाता है, कुछ राज्यों में प्रॉब्लम्स हैं, और कॉम्पोजिशन क्या है काम का। जैसे ऐसा होता है कि आप कुछ कच्चा काम करवाएंगे तो कुछ पक्का काम करवाएंगे, मतलब कुछ कामों में आप मिट्टी की खुदाई करवाएंगे, कुछ काम में आप जो बेसिक कंस्ट्रक्शन वर्क है वो भी करवाते हैं वर्कर्स से। यहाँ पे देखिए फिर ये रिकमेंड करेंगे कि क्या चेंजेस रिक्वायर्ड हैं, Governance स्ट्रक्चर में क्या काम किया जाना चाहिए कि मनरेगा को हम और इफेक्टिव बना सकें। मनरेगा देखिए, जिसका फुल फॉर्म है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ये 2005 में आया था। इसने लोगों को राइट टू वर्क दिया। ये काइंड ऑफ लेबर लॉ है और एक सोशल सिक्योरिटी मेजर है। नरसिम्हा राव कमेटी ने, सॉरी, नरसिम्हा राव जी ने 1991 में इस एक्ट को पहली बार प्रपोज किया था कि ऐसा कोई कानून हो जिसमें हर व्यक्ति को आसानी से काम दिया जा सके। क्या है यूनिक मनरेगा के बारे में? मनरेगा ना केवल एक व्यक्ति को 100 दिनों का काम देता है जो अनस्किल्ड वर्कर्स हैं, जिनके पास कोई स्पेसिफिक स्किल नहीं है और जो काम करना चाहते हैं, बल्कि ये उस कमिटमेंट को भी इन्फोर्स करता है एक इम्प्लीमेंटिंग मशीनरी की तरह स्टेट गवर्नमेंट की ओर से, जहां पर ये इंश्योर किया जाता है कि लेबरर्स को इन नीड काम मिलेगा और ये लेबरर्स को बार्गेनिंग पावर भी देता है। इसमें एक बड़ा अच्छा सा प्रावधान है कि मान लीजिए पर्सन ए हैं और उन्हें काम चाहिए और वो मनरेगा में रजिस्टर करते हैं कि मुझे काम दीजिए, उन्हें काम दिया जाएगा 15 दिनों के भीतर और उनके रेसिडेंस यानी कि घर से 5 किलोमीटर के एम्बिट में। ये काम उन्हें 15 दिनों के भीतर और उनके घर से 5 किलोमीटर के एम्बिट में ही दिया जाएगा और अगर ऐसा नहीं किया जा सका तो उन्हें 15 दिनों के बाद अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा। मतलब आप कम करना चाहते हैं काम तो या तो आपको काम दिया जाएगा या भत्ता दिया जाएगा। 15 दिनों के भीतर 5 किलोमीटर के अंदर आपको काम मिल जाएगा। कोई भी व्यक्ति जो इस प्रकार का एप्लीकेशन दे रहा है वो कोई भी इंडियन सिटीजन हो सकता है जिसकी उम्र कम से कम 18 साल की हो और वो रूरल India में रह रहा हो। वो वॉलंटरली ये काम ऑप्ट कर सकता है 5 किलोमीटर के भीतर। ये एक प्रकार का लीगल एंटाइटलमेंट है राइट टू वर्क के फॉर्म में। तो ये तो पूरा एक्ट हो गया मनरेगा और इसके ऊपर जो रिव्यू कमेटी बनाई गई है हमने उसकी भी बात कर ली। हमारा next article ambition on melting ice group के बारे में है, A M I group. COP 27 अभी हुआ। यहाँ पर 18 देशों ने मिलकर एक ग्रुप बनाया। इसी ग्रुप को नाम दिया गया एम्बिशन ऑन मेल्टिंग आइस। इस ग्रुप को लीड किया गया, ये इस पूरे ग्रुप को बनाने में चिली और आइसलैंड ने लीड किया। इन लोगों ने मिलकर इस हाई लेवल ग्रुप को बनाया।
Ambition on melting ice on sea level rise and mountain water resource, ये रहा पूरा टाइटल। इसके जरिए ये इंश्योर किया जाएगा कि क्रायोस्फीयर का जो लॉस हो रहा है उसे कैसे समझा जाए। देखिए, क्रायोस्फीयर के ऊपर यूपीएससी ने 2017 में क्वेश्चन पूछा था और कई सारे बच्चों को तो क्रायोस्फीयर का मतलब भी समझ में नहीं आया था। खैर, हम यहाँ समझ लेंगे क्रायोस्फीयर के ऊपर क्लाइमेट चेंज का क्या इंपैक्ट हो रहा है। इसी के ऊपर यूपीएससी ने 2017 के मेंस में प्रश्न पूछा था ताकि पॉलिटिकल लीडर्स समझ सकें कि इसका इंपैक्ट केवल माउंटेन या पोलर रीजन में नहीं होता बल्कि पूरे प्लेनेट पर होता है। इसी चीज़ को हाईलाइट किया जाएगा इस ग्रुप के द्वारा। जो लोग इसमें शामिल हुए हैं, जो कंट्रीज शामिल हुई हैं, दो हज़ार Chile, Iceland, Peru, check Republic, Nepal, Finland, Senegal, Czech Republic, Samoa, Georgia, Switzerland, New Zealand, Monaco, Vanuatu, Sweden, Tanzania, Liberia, Norway और मैक्सिको। नाम याद ना रहे तो परेशान मत होइएगा, इतने सारे नामों को आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। इतना याद रखिएगा कि इसमें अभी India नहीं है, ठीक है। हो सकता है इस ग्रुप में India बाद में चला भी जाए। इसी दौरान एएमआई डिक्लेरेशन भी आई जिसको यूनिट ट्रिपल सी में कंक्लूड किया गया। जो डिक्लेरेशन है इसमें फोकस किया गया कि जो क्रायोस्फीयर लॉस है उसका क्या रोल है, क्या नुकसान हो सकता है और इससे किस प्रकार से सी लेवल का राइज हो रहा है और ये कोस्टल कम्युनिटी के लिए किस प्रकार से नुकसानदेह है या लो लाइंग रीजन्स जो हैं, आइलैंड नेशंस हैं, उनको इससे कितना नुकसान होने वाला है। क्रायोस्फीयर क्या है? क्रायोस्फीयर दो शब्दों से मिलकर बनाया है, क्रायो प्लस स्फीयर। क्रायो का मतलब होता है something that is very cold और स्फीयर का मतलब होता है ग्लोब या गोल। तो ये काइंड ऑफ आइस ग्लोब को डिनोट करता है। कोई ऐसा रीजन जो आइस या स्नो से या तो सीजनली या पूरे साल कवर्ड हो, उसे ही आप बोलते हो क्रायोस्फीयर। हमारे अर्थ सरफेस का लगभग 15% क्रायोस्फीयर में शामिल हो जाता है। इसमें आते हैं ice sheets, glaciers, snow, permafrost, मतलब वो ज़मीन का हिस्सा जो साल भर जमा रहता है, सी आइस, आइस सेव्स और दो ग्रेट पोलर ओशंस, एक तो हो गया आर्कटिक और दूसरा हो गया सदर्न ओशन। जो क्लाइमेट चेंज है उसका बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट हो रहा है क्रायोस्फीयर के ऊपर। ये काफ़ी तेज़ी से पिघल रहे हैं और इसका नुकसान केवल उस रीजन में नहीं होगा जहां ये पिघल रहे हैं, बल्कि इसका नुकसान आपको पूरे ग्लोब पर देखने को मिलेगा। तो ये तो पूरा article ambition on melting ice group के बारे में हो गया। हमारा next article national cadet corps के बारे में है। इन्होंने भी हाल ही में अपनी सेवेंटी फोर्थ एनिवर्सरी ऑब्जर्व की। बैकग्राउंड क्या है? एनसीसी को 1948 में बनाया गया था national cadet corps act of 1948 के तहत। ये ट्राई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है। एनसीसी में जो ट्रेनिंग दी जाती है बच्चों को वो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के लिए होती है, जहां यंगस्टर्स को डिसिप्लिन और पेट्रियाटिक सिटीजन बनाने की कोशिश की जाती है। ये एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करता है जहां पे कैडेट्स को रिक्रूट किया जाता है हाई स्कूल से, कॉलेजेस से और यूनिवर्सिटीज़ से। इन्हें दी जाती है बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग, छोटे-छोटे हथियारों को चलाने की और परेड्स वगैरह के लिए भी इनको तैयार किया जाता है।
डिफेंस मिनिस्ट्री एनसीसी को नेशनल लेवल पे ओवरसी करती है और एजुकेशन मिनिस्ट्री इसे स्टेट्स में ओवरसी करती है। डायरेक्टोरेट जनरल एनसीसी, ये इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। डायरेक्टर जनरल डायरेक्टर जनरल के द्वारा इसको हेड किया जाता है, जो कि लेफ्टिनेंट जनरल की लेवल के लेफ्टिनेंट जनरल के लेवल के एक आर्मी ऑफिसर होते हैं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टिल्टिंग ट्रेन के बारे में है। इंडियन रेलवे प्लान कर रही है कि 2026 तक भारत में टिल्टिंग ट्रेन्स को इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा और वंदे भारत में ये टेक्नोलॉजी इनबिल्ट की जाएगी। जब भी देखिए रेलवे के ट्रैक्स कर्व होते हैं तो वहाँ पर ट्रेन्स बहुत धीमे हो जाती हैं और बहुत धीमे धीमे वो उस कर्व को क्रॉस करते हैं। इससे समय की बर्बादी होती है और अगर स्पीड ज़्यादा हो तो वहाँ पर एक्सीडेंट का खतरा भी बना रहता है, बिकॉज जो हमारे यहाँ ट्रेन्स अभी तक रन करती हैं उनके पास खुद को झुकाने की या टिल्ट करने की टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं है। देखिए ट्रेन्स में मैनवरिंग हो कर्व के दौरान, इससे उनकी स्पीड घटेगी नहीं, ये रेगुलर ट्रैक पे ही चल पाएंगे। जिस तरीके से अगर कोई कर्वी रोड ऐसे ऐसे होती है तो उसे मोटरसाइकिल चलाने वाला व्यक्ति मोटरसाइकिल को झुका देता है, तो इससे आप स्पीड को तोड़े बिना उस कर्व को क्रॉस कर सकते हैं। वंदे भारत ट्रेन ऐसे ही काम करेंगी। 2025 तक इनमें इस प्रकार की टेक्नोलॉजी को इनबिल्ट कर दिया जाएगा। इसमें होगा कुछ नहीं, जब कर्व पे ये ट्रेन जाएंगी तो वो हल्का सा टिल्ट हो जाएंगी और टिल्ट होने की वजह से ये जो फोर्स है उसको मैनेज कर ले जाएंगे। ग्यारह देशों के पास इस प्रकार के ऑपरेशनल ट्रेन हैं, जैसे कि Italy, Portugal, Slovenia, Finland, Russia, check Republic, UK, Switzerland, China, Germany और रोमानिया। देखिए टिल्टिंग ट्रेन वर्क कैसे करती है। जब भी कोई स्पीडी ऑब्जेक्ट या कोई व्यक्ति, जैसे मान लीजिए ट्रेन अगर किसी कर्व पे जा रही है तो जो लोग अंदर बैठे होते हैं वो एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्सपीरियंस करते हैं, जिससे वो कर्व के आउटसाइड एक फोर्स फील करते हैं। लगेज जो अंदर होता है वो कई बार स्लाइड हो जाता है, पैसेंजर जो खड़े हों वो इम्बैलेंस फील करते हैं। इस इफेक्ट को काउंटर करने के लिए इस ट्रेन को हल्का सा टिल्ट कर दिया जाएगा और इंटरनल मैकेनिज्म भी इंटरनल मैकेनिज्म भी ऐसे ही सेट किया जाएगा ताकि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसे मैनेज किया जा सके और जो टिल्ट है उसकी अच्छी तरीके से उसे हम अगर बैलेंस कर ले जाएंगे तो किसी को मोशन सिकनेस नहीं होगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसी प्रकार के ट्रेन्स को इंट्रोड्यूस करने की योजना बनाई जा रही है। तो अब आइए रिवीजन कर लेते हैं। Central Depositories Services India Limited 1999 में फाउंड किया गया, ये बात तो सही है। कुटिया कोंड ट्राइब ये मध्य प्रदेश में है, एकदम गलत है, ये ओडिशा में है। International electro technical commission London में हेडक्वार्टर्ड है, गलत है, लंदन में फाउंड किया गया था, हेडक्वार्टर्ड है स्विट्जरलैंड में। National cadet corps voluntary organisation है, कैडेट्स को रिक्रूट किया जाता है स्कूल्स, कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज से, ये बात सही है। हमारा आज का ये सेशन यहाँ पे समाप्त होता है। आपको पीडीएफ मिल जाएगी ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे, जहां आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी जा सकते हैं। तो आज के सेशन में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।